नमस्कार दोस्तों मैं हूँ शुयम आज अब बात देशों की अर्थवयस्था क्यों होती है तो हर देश का कई न कई अपना एक अर्थवयस्था का मॉडल है जैसे कि चाइना बल्क मनुफेक्श्रिंग करता है बंगलादेश टेक्स्टाइल इंडस्ट्रीज में है इंडिया आईटी सेक्टर्स में है इसरेल हाथियारों की रेज में है यूए ही पेट्रोलियम से पैसे कमाता है तो वैसे ही हर देश का अपना एक अर्थवयस्था का मॉडल बना हुआ है और अगर नेपाल की ओर देखे तो एक ही शब्द आता है जो कि यह टूरिस्म लेकिन सिर्फ टूरिस्म पक्का और पुक्ता मॉडल नहीं बनता लेकिन नेपाल के पास भी ऐसा प्रम्हास है जो कि नेपाल को एक सेक्टर में एक यूनिक महारती बना सकता है अगर और वो सेक्टल है power और इनरजी का complete लेकिन आप लोग काहोगे की power and energy तो fuel से ही आती है और नेपाल को ठोख खुद petroleum diesel आयात करने पड़ते हैं यानि की import करने पड़ते हैं लेकिन नेपाल के पास एक चीज जादा है, जो कि यह बिजली, नेपाल करीबर 200 मेगावाट बिजली बनाता है, हाइड्रो पावर्स, जिसमें इस सिर्फ 1800 मेगावाट नेपाल की पीक की खपत है, यानि यह नेपाल के पास काफी जादा बिजली बची रहती है, लेकिन आपक का है ग्रीन हाइड्रोजिन और इसी को लेकर नेपाल के काटमांडू में हो रही थी 10 और 11 अक्टूबर को एक मीटिंग जिसमें थे कई सारे विदेशी इंवेस्टर साथ साथ नेपाली इंवेस्टर साथ इस साथ इंजीनियर और एकॉनिस्ट भी और इस चीज़े इशारा कर यह वो नेपाल के पास mostly available है जिसकी बात हम आगे करेंगे साथ ही बात करेंगे कि नेपाल इस ग्रीन हाइड्रोजन को कैसे बना सकता है साथ ही साथ इसके पीछे की क्या टेक्नोलोजी रहेंगी और आखिर क्यों नेपाल के एक अच्छा चांस है और नेपाल हाइड्रोजन क समिट 2022 और इस मीटिक में नेपाल में ग्रीन हाइड्रोजन बनाने के लिए चर्चा हो रही थे क्योंकि कई बड़ी पावर्ज का शिप अब हाइड्रोजन की तरफ हो रहा है करीबन 10 से भी जादा नेशन है जो कि हाइड्रोजन की तरफ रुक कर चुके हैं जिसमें है कैने वातवरण में कार्बन का 0% emission करता है यानि कि वातवरण को कोई भी नुकसान नहीं पहुचाता है तो पूरी दुनिया में एक नई मार्केट क्रियेट हो रही है जो कि है क्रीन हाइड्रोजन की जो कि आने वाला future है बहुत सारे लोग कहीं कि नेपाल ही इस पर क्यों सोच र लेगा लेकि नेपाल भी कुई इसका reason है कि नेपाल के पास है surplus amount of electricity और hydrogen बनाने में electricity का बहुत बड़ा योगदान है तो इसलिए नेपाल के पास एक edge हो सकती है कि नेपाल जल्दी इस पर काम शुरू कर सकता है ये graph दिखाता है कि future में hydrogen की demand हार sector में कितनी जादा वढ़ने वाली और अगर आपको लगता है कि नेपाल hydrogen प्रोड्यूस करके एक अच्छा economic growth कर सकता है तो कौन दौस में करके जरूर लिखे का नेपाल hydrogen तो चलिए बड़ते थोड़े इंट्रस्टिंग और टेक्निकल टर्म्स पर कि कैसे नेपाल इस hydrogen को निकाल सकता है और ये process इतना स है जो बबल्स आपको दिख रहो है ये hydrogen निकल रही है और यहां पर oxygen के बबल बहुत कम निकल लोगा अपको देख रहेंगे और मैं आपको पास से दिखा हूं तो यहां पर आपको बबल्स काफिल ठीक से दिखेंगे और यह तार जो है इनको मैंने 12V DC दिया हुआ है तो यह है hydrogen निकल रही है या नहीं निकल रही है और थोड़ा safety के लिए मैंने glasses लगा लिए घर पर करने से पहले थोड़ा safety रख लेना जिसे मैं इस ट्यूब को निकालने वाला हूं और hydrogen हलकी होती है तो hydrogen जो है इसके इसी साइड पर होगी जहां तक की मुझे पता है यहां पर काफ तो थोड़ी देर के लिए हुआ है hydrogen हलकी तो hydrogen कहीं नहीं ऊपर होगी और मैं इसको पास लाके थोड़ा चा टिल्ट करूंगा जिसके बाद hydrogen शायद जले अगर होगी तो थोड़ी बहुत भी तो देखते हैं फ्लेम के पास लाके है तो यहां पर एक हमको स्टोक देखने को म होता है और उसमें जो है ना जो आपकी इलेक्टोट्स दिख रहे हैं जो कि मैंने नट बोल्ड यूज किया है उसमें दूसरे मेटल के होते हैं जो की काफी ज्यादा hydrogen और oxygen दे सकते ज्यादा अच्छा तो मैं इस experiment के लिए बहुत मैनत किये तो प्लीज आपको अच्छा स्लूशन है नेपाल के पास green hydrogen तो नेपाल इस बिजली को convert कर सकता है बिजली से hydrogen की form में और इस hydrogen को नेपाल in western countries में उसको यह hydrogen बेज सकती है और इसके लिए चाहिए बिजली पानी और थोड़ा infrastructure जिसके लिए ही नेपाल सोच रहा है साथ-साथ hydrogen बनाने के साथ ही नेपाल थ जाधा लोग है जो कि वीडियो को रगुलर देखते हैं लेकिन चैनल को subscribe नहीं किया है नहीं किया है प्लीज यार चैनल को अभी subscribe कर लो और बाजू में जो bell के बटन उसको भी दबालो ताकि latest update आप लोग को मिलते रहे और आप लोग का knowledge भी इससे बढ़ता रहेगा मैं क्योंकि आपके लिए एक like या subscribe का button हो सकता है लेकिन मेरे लिए काफी जाधा motivation है जिससे मैं ऐसी information पर काम करता रहूंगा तो hydrogen से नेपाल के लिए कई बड़ी opportunities खुरने वाली है पहली बड़ी opportunity है कि नेपाल को अपनी बिजली को बेचने के लिए मशक्कत नहीं करने पड़ेगी जिसका नेपाल पूरी तरीकी से यूज कर सकता है अगर नेपाल hydrogen का production शुरू करता है तो सेकेंडी नेपाल अगर green hydrogen बनाता है तो पूरी दुन्या को requirement है आज green hydrogen की तो इक climate change को लेकर सारे ही देश सतरक है और वो कहीं न कहीं green hydrogen की तरफ ही रुक एक्तियार कर रहे हैं और 2025 या 2030 तक वो पूरी तरीके से hydrogen पर ही चलने वाले हैं उतका सीधा फायदा नेपाल उठा सकत आपाल की जो अपनी घरी लोग खरपाता है वो भी बहुत बड़ी है जिसके लिए नेपाल का क्लाइमेट इससे काफी जाद अच्छा है अगर नेपाल hydrogen का use करता है तो नेपाल में भी zero carbon emission हो का और इन पिखलते हुए हमाले असके लिए hydrogen एक antidote का का काम करेगी पांचपा बड़ा फायदा है कि नेपाल की आर्मी को अच्छी क्वांट्टी में अमोनिया भी मिल पाएगा जो कि नेपाल में ही बना होगा इंडेस्ट्रिय लिवल पर एक सर्व प्रोसेस होता है जिसके जरिये नाइट्रोजन को भी एक पांचफिर से निकाला जा सकता है वैसे अगर नेपाल नाइट्रोजन को भी निकाल लेता है तो नेपाल अमोनिया बना सकता है इससे क्योंकि ammonia का formula होता है NH3 और नेपाल के पास अगर hydrogen है और नेपाल के पास अगर nitrogen है तो दूनों का reaction करके ammonia बनाई जा सकती है और कड़ी बन 13 billion रुपीज का नेपाल आर्मी ammonia import करती है यह कई blast करने के लिए ammonia का use किया जाता है साथ एक और बड़ा फायदा यह भी है कि नेपाल के पास fertilizer भी अच्छी quantity में हो पाएंगे और नेपाल यूरिया का production भी कर पाएगा अब इसी ammonia का एक process के जरीए reaction किया जाता है carbon dioxide के साथ जिसके जरीए बन सकता है यूरिया जो की fertilizer यानि की खाद के तोर पर use किया जाता है और नेपाल करीबन 7,000,000,000 यूरिया का import करता है जो करीबन 20 billion रुपीज से भी जादा का होता है और इस सारे product नेपाल export भी कर सकता है और अपने use में तो ले ही सकता है और इस meeting में डिसाइड हुआ कि नेपाल 4-5 साल में UER के plants को लगाएगा जिससे fertilizer बन सकेंगे नेपाल में ही सरसार नेपाल प्लाइन करता है कि आने वाले 10 सालों में नेपाल हाइडोजन का export करने के लिए plants को लगाने की कोशिश करेगा तो इतने सारे बड़े फायदे हैं नेपाल अगर हाइडोजन का production शुरू करता है और इसलिए हाइडोजन नेपाल के लिए एक game changer का काम कर सकती है पर आप लोग के भी दिमाग में question होगा कि क्या हाइडोजन safe है as a fuel use करने के लिए यानि कि पेट्रोल और डीजल के साए क्या गालियों में हाइडोजन use करना safe होगा या नहीं तो हाइडोजन के साथ सिर्फ एक problem है इसको store करने की इसको compressed gas form में साथ liquid form में भी store किया जा सकता है लेकिन liquid form में इसको store करने के लिए temperature बहुत कम चाहिए जो कि चाहिए करीबन minus 252 degree Celsius तो इसको करीबन minus 252 degree Celsius पर liquid form में store करना nearly impossible है common जगाहों पर तो एक मातर तरीका इसका बचता है कि इसको कैसे store किया जाए वो है gaseous compressed form में इसलिए hydrogen को store करना ही एक बड़ी problem है पर hydrogen काफी साथ सेफ है और fuel के मुकाबले है सबसे पहले तो यह non-toxic है यानि कि अगर यह leak भी हो जाती है और यह अगर आपके room में भी है तो यह non-toxic है अगर आप इसको सुन भी लेते हो तो आपकी body पर कोई भी असर नहीं होने वाले साथ दूसरी चीज़ से यह काफी light weight है यानि कि अगर यह leak होती है तो यह काफी जल्दी atmosphere में फैल जाती है जिसके चलते इसके हाथ से होने के chances काफी कम है पर फिर भी hydrogen एक fuel है यानि कि यह जल सकता है तो हाथ से होने के chances तो होते ही है तो कैसे लिए आपको video comment करें जरूर बताएगा साथ अगर आपको वीडियो अच्छे लगी तो please इसको like जरूर कीज़ेगा और चांड को subscribe नहीं किया तो चांड को अभी subscribe कीज़ेगा और bell का icon जरूर दभल लिएगा साथ इसको अपने friends और family तक share जरूर कीज़ेगा ताकि स सबको ऐसी knowledge and information मिलते रहे धन्यबाद एनाइन्यूज